हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं यूपीएचईएससी असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में। तो आप सभी को बता दूँ कि इसके जो परिणाम घोषित किया गया था, इसका रिज़ल्ट जो है उत्तर कुंजी, उसको फिर से संशोधित किया गया है। तो इसमें जो है 20 विषयों के परिणाम जो है, जैसे कि आप देख रहे हैं, तो 20 विषयों के परिणाम जो है संशोधित किए गए हैं। तो आगे क्या है, संशोधित विषयों में संगीत गायन भी शामिल, स्थगित किया गया साक्षात्कार। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपीएचएससी का 9 मार्च से लेके साक्षात्कार जो है वो शुरू करने का बताया गया है कि 9 मार्च से साक्षात्कार शुरू किया जाएगा, जिसमें संगीत गायन जो है 16 मार्च को होना था, लेकिन अब जो परिणाम संशोधित हुए हैं उसके कारण जो है इसका साक्षात्कार स्थगित कर दिया गया है। तो चलिए आगे मैं आप सभी को दिखा देती हूँ। तो आरक्षण के अनुपालन में विसंगति के कारण उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग ने विज्ञापन संख्या 50 के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा में 20 विषयों की लिखित परीक्षा के परिणाम जो है संशोधित कर दिए गए। कुछ विषयों में सफल होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या घटी है, कुछ में बढ़ी है और कुछ विषयों में संशोधन के बाद भी संख्या में कोई परिवर्तन नहीं है। आयोग ने जिन विषयों के परिणाम संशोधित किए हैं उनमें संगीत गायन भी शामिल है, जिसका इंटरव्यू 16 मार्च को प्रस्तावित था। आयोग ने अब संगीत गायन का इंटरव्यू जो है स्थगित कर दिया गया है, जिसकी तिथि जो है बाद में घोषित की जाएगी। जबकि हिंदी विषय का साक्षात्कार पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 9 मार्च से होगा। यानी जो भी हिंदी विषय से तैयारी कर रहे हैं साक्षात्कार की, उनके साक्षात्कार की तिथि में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, तो वो अपनी तैयारी जो है जारी रखें। तो इसमें जो देखिए सैंतालीस विषयों की में असिस्टेंट प्रोफेसर के 2002 पदों में भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का जो है परिणाम परी परीक्षा तो आप सभी को पता है अक्टूबर नवंबर में हुई थी। 16 फरवरी को जो है इसका परिणाम घोषित किया गया था। तो इसमें क्या दिक्कत आ गई थी कि पूर्व में जारी परिणाम में उत्तर प्रदेश लोक सेवा अनुसूचित जातियों और अनुसूचित अनुसूचित जनजातियों और पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में विसंगति पाई गई थी। तो इस वजह से, तो किस रीज़न से जो है इस परिणाम में संशोधित किया गया, तो यहाँ आप देख सकते हैं।
कि उसमें जो है, जो इनका, जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण की जो बात थी, उसमें विसंगति पाई गई थी। तो इस वजह से जो है 20 विषयों के परिणाम संशोधित किए गए हैं। इन 20 विषयों के परिणाम आरक्षण नीति के तहत संशोधित कर दिए गए हैं। तो ये वंदना त्रिपाठी जी जो सचिव हैं यूपीएचईसी की, उनके द्वारा कहा गया है। तो अब यहाँ देखिए कि अब 20 विषयों के परिणाम जो है संशोधित किए गए हैं। हिंदी में सर्वाधिक छः सौ बावन अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए सफल घोषित किया गया है। हिंदी के परिणाम में कोई संशोधन नहीं है। सो हिंदी की लिखित परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के साक्षात्कार पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 9 मार्च से शुरू होंगे। तो जो इसके लिखित परीक्षा परिणाम जो अभी संशोधित होकर आए हैं, उसकी श्रेणीवार कट ऑफ और रिक्त पदों की सूची जो है और शॉर्ट लिस्टेड अभ्यर्थियों की जो विषयवार अनुक्रमांक है जो आयोग की वेबसाइट पे आपको मिल जाएँगे। तो ये दोनों आयोग की वेबसाइट है जहां आपको देखने को मिल जाएँगे। अब जो है यहाँ बात करें अगर कि कौन-कौन से विषय थे तो और उसमें कितने फ़र्क आया है, तो संस्कृत में जो जो है दो सौ सड़सठ पहले थे, अब घट के दो सौ सत्तावन हो गए हैं। संगीत गायन में पहले बयालीस अभ्यर्थी थे, अब जो है बढ़ के छियालीस हो गए हैं। संगीत सितार में पहले भी छः थे और अब भी छः हैं। प्राचीन इतिहास में पहले छियासी थे, अब घट के अठहत्तर हो गए हैं। भूगोल में पहले पाँच सौ अट्ठावन थे, अब घट के पाँच सौ सत्तावन हो गए हैं। दर्शन शास्त्र पहले इक्कीस थे, अब घट के उन्नीस हो गए हैं। अर्थशास्त्र पहले तीन सौ तिरसठ थे, अब बढ़ के तीन सौ छिहत्तर हो गए हैं। शारीरिक शिक्षा पहले पिचासी थे, अब घट के बयासी हो गए हैं। सैन्य विज्ञान, सैन्य अध्ययन एक सौ बहत्तर थे, अब भी एक सौ बहत्तर ही हैं। रसायन विज्ञान 525 से 528 इसमें बढ़ गए हैं। वनस्पति विज्ञान में भी बढ़ोतरी हुई है, 322 से 326 पे आ गए हैं। विज्ञान और प्राणी विज्ञान में 323 से 323 ये सेम ही है। भूगर्भ विज्ञान और भूगर्भ शास्त्र 12 से 13 पे बढ़ोतरी हुई है। कृषि रसायन सैंतीस से 35 इसमें घट गए हैं। कृषि अर्थशास्त्र इसमें सेम ही है, 21 था 21 है। उद्यान विज्ञान 21 से 22 एक बढ़ोतरी हुई है। पादप रोग इसमें एक घट गया है। कृषि अभियंत्रण ये सेम ही है, 28 का 28 है। कृषि सांख्यिकी इसमें 19 से 17 पे आ गए, घट गया है। महिला अध्ययन ये पहले भी तीन था, अभी तीन है। तो इस प्रकार से जो है जो लिखित परीक्षा का परिणाम आया है, उसमें संशोधन के बाद जो है इस प्रकार परिवर्तन हो गया है। किसी में संख्या जो है अभ्यर्थियों की वो बढ़ गई है तो किसी में घट गई है। तो जहाँ बढ़ी है वहाँ तो बहुत अच्छी बात है, वहाँ वो बच्चे खुश हो रहे होंगे। लेकिन जहाँ घट गए हैं वहाँ अभ्यर्थियों को थोड़ी इस बात के लिए मतलब दुख का सामना करना पड़ रहा होगा। तो देखिए यूपीएचएससी की जो भी साक्षात्कार से संबंधित जो भी खबरें आएंगी, जो भी न्यूज़ वहाँ से आएगी, आपको जो है चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। और मेरे बनाए गए वीडियोज़ आप सभी को अगर अच्छे लगते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।